ये एक इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इस क्वेश्चन को डील करने से पहले मैं इसका इंपॉर्टेंस बता दूं ताकि आप इसको उतनी ही इज्जत दें और बढ़िया से इसके नोट्स बनाएं। क्वेश्चन क्या है पहले समझ लीजिए। ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्ष 2016 के मेंस में राजस्थान प्रशासनिक सेवा के मेंस के पेपर में इस वाले टाइटल से जो मैं पढ़ाने जा रहा हूं, सीधा पांच मार्क्स का क्वेश्चन तो मेंस में आया था, नंबर एक। दूसरा, प्रीलिम्स के अंदर सीधा सीधा हर साल इसमें से एक क्वेश्चन आता ही है, यूपीएससी हो या स्टेट पीसीएस, इतना इंपॉर्टेंट टाइटल है ये। क्या टाइटल है? राजनीतिक पार्टियां। अब आप पूछेंगे क्या हमारे पेपरों में पॉलिटिक्स भी पूछी जाती है क्या? नहीं सर, पॉलिटिक्स नहीं पूछी जाती, पॉलिटिकल डायनामिक्स पूछी जाती है कि राजनीति किस प्रकार से प्रभावित होती है वो बताएं। राजनीति तो जिनको करना है राजनेता करें, उनका सिलेबस अलग है, वो अपना सिलेबस देखें। हमारा सिलेबस ये है कि राजनीतिक पार्टियों का निर्धारण कैसे होता है। कोई पॉलिटिकल पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है, राज्य पार्टी है, या फिर उसको रिकॉग्निशन ही नहीं मिला, कैसी पार्टी है वो। फिर कोई राजनीतिक पार्टी है तो उसका चुनाव चिन्ह किसके पास होगा, उसका नाम किसके पास होगा, या फिर चुनाव चिन्ह क्या होगा। इसके साथ साथ अगर राजनीतिक पार्टियां टूट जाएं, एक दूसरे से अलग हो जाएं, तो कौन से हिस्से के पास कौन सा चुनाव चिन्ह जाएगा। बहुत प्यारा सवाल है। इस पूरे सवाल को आज आपको सीखना है और हर प्रकार से सीखना है। जो जो टाइटल बोलते जाऊं, चाहे शॉर्ट पॉइंट्स में लिखते चले जाना और इंतजार कर सको तो सेशन एंड होने का कर लेना, पीपीटी मिली जाएंगी आपको, पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम पर, हमें अपने नाम से खोज लेना। चलिए शुरू करते हैं। बात क्यों शुरू कर रहे हैं पहले हम आपको यह बता दें। आपको मालूम होगा भारत के अंदर उपभोक्ता मामलों के मंत्री हुआ करते थे रामविलास पासवान जी, जो कि अभी स्वर्ग सिधार गए हैं। रामविलास पासवान जी के बेटे हैं चिराग पासवान जी। चिराग पासवान जी के साथ साथ उनके चाचा जिनका नाम है पशुपति कुमार पारस। साथियों, यह बात हो रही है लोक जनशक्ति पार्टी बिहार की। लोक जनशक्ति पार्टी के अंदर हाल ही में एक घमासान मचा हुआ है। घमासान इस बात का कि लोक जनशक्ति पार्टी किसके साथ रहे, किसके साथ रहे से मतलब क्या है साथियों? पॉइंट यह है कि लोग रामविलास पासवान जी के चले जाने के बाद चिराग पासवान जी और उनके चाचा, इन दोनों के बीच में विभाजन इस बात को लेकर हो गया है कि पॉलिटिकल पार्टी का नेतृत्व कौन करेगा, यानी लोक जनशक्ति पार्टी का नेता कौन होगा, पार्टी किसकी होगी, क्योंकि इन दोनों के बीच में विभेद हो गया नेतृत्व को लेकर। चिराग पासवान कहते हैं कि मैं पार्टी का प्रेसिडेंट था इसलिए पार्टी मेरे नियम से चलेगी, पार्टी का नायक मैं रहूंगा, लोक जनशक्ति पार्टी मेरी रहेगी, यह कहना है चिराग पासवान जी का।
वहीं उनके चाचा, जिनका नाम है पशुपति कुमार पारस, उन्होंने कहा कि अपनी पार्टी के कुल छह सांसद हैं, उन छह सांसदों में से पांच सांसद पशुपति नाथ पारस जी के साथ हैं। तो ऐसी स्थिति में पांच सांसद जिनके साथ हैं, राजनीतिक सिंबल भी उन्हीं का होगा, पॉलिटिकल पार्टी का नाम भी उन्हीं का होगा। आपको अक्सर यह लाइन पता होगी, एक बचपन में अपन ने कहानी सुनी थी कि जब दो बिल्लियां आपस में झगड़ रही हों तो फायदा कौन उठाता है? फायदा उठाता है बंदर, जो बचाव करने आता है, और नुकसान बिल्लियों का ही होता है। हुआ नुकसान। मैं बंदर की उपमा तो नहीं दे रहा किसी को भी, लेकिन लड़ाइयों से आपको यह मैसेज जरूर दे रहा हूं कि लड़ाई अगर घर की हो तो बाहर वाला बहुत आनंद लेता है। आप बहुत आनंद में आज का टाइटल इसी बात को लेकर है कि यदि कोई पॉलिटिकल पार्टी बंटती है तो फिर इलेक्शन कमीशन करता क्या है सिंबल का। असल में लोक जनशक्ति पार्टी का चुनाव चिन्ह था बंगला, है ना, बंगला मोटर गाड़ी, बंगला। उस बंगले नामक चुनाव चिन्ह का क्या हुआ? क्योंकि रामविलास पासवान जी के उत्तराधिकारी के रूप में जो चिराग पासवान जी हैं वो चाहते हैं कि बंगला उनके पास रहे, चाचा चाहते हैं कि बंगला उनके पास रहे। दोनों पहुंचे इलेक्शन कमीशन के पास में। इलेक्शन कमीशन के पास पहुंच करके दोनों ने डिमांड करी कि बंगला हमको दे दो, गाड़ी हमको दे दो, और मुद्दा यह है कि इस पार्टी का नाम भी हमें दे दो। नाम भी चाहिए लोक जनशक्ति पार्टी और बंगला भी चाहिए। अब दोनों की बातों की लड़ाई हो रही है। बातों की लड़ाई में इलेक्शन कमीशन ने फुल स्टॉप लगा दिया। इलेक्शन कमीशन ने कहा तसल्ली रखिए, इंतजार करिए बाई इलेक्शन कंप्लीट होने का। बाई इलेक्शन बोले तो इन दिनों सीट पर चुनाव होना है, लोक जनशक्ति बिहार में चुनाव होने, बाई इलेक्शन होने किन्हीं दो सीटों पर। तो बोले तब तक के लिए आप दोनों को ही चुनाव चिन्ह से और नाम से वंचित किया जाता है, यानी कि आप दोनों की दोनों ना तो चुनाव चिन्ह पाएंगे और ना ही नाम पाएंगे। अब आप पूछेंगे कि सर ये तो हो गई बात जो इलेक्शन कमीशन ने करी, लेकिन हमारा उद्देश्य यह जानना नहीं है कि इलेक्शन कमीशन ने क्या किया। हम यहां एकत्रित हुए हैं क्यों किया? इलेक्शन कमीशन को यह पावर कौन देता है कि वो यह निर्धारित कर सके कि लोक जनशक्ति पार्टी चिराग पासवान जी के पास रहेगी या फिर चाचा के पास रहेगी? यह तो बड़ा सवाल है और यही तो सवाल सीखना है हमें। तो आज आप इसी चीज को सीखने आए हैं कि यदि कोई राजनीतिक पार्टी का स्प्लिट होता है तो चीजें कहां जाती हैं, नंबर एक। नंबर दूसरा, इस काम को करने की, जैसे कि इलेक्शन कमीशन ने दोनों को ही यूज करने से मना कर दिया, तो फिर यूज करने का अधिकार, यानी कि इलेक्शन कमीशन को यह कहने का अधिकार किसने दिया?
चलिए मैं अब आपको कुछ बातें बताता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है, अब यह बात आपको लिखनी है कि भारत का निर्वाचन आयोग भारत की एक संवैधानिक संस्था है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का मतलब हुआ कि उसके बारे में संविधान में लिखित है। कहां लिखा हुआ है? अनुच्छेद नंबर 324 में लिखा हुआ है। भारत के संविधान का आर्टिकल नंबर 324 उसे कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देता है। अच्छी बात है। तो यह तो हो गया निर्वाचन आयोग के बारे में। निर्वाचन आयोग किस प्रकार से चुनाव करवाएगा, कोड ऑफ कंडक्ट कैसे रखेगा, लोगों से किस प्रकार से काम करवाएगा, इसके लिए रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 आया। क्या आया? लोक प्रतिनिधि अधिनियम। मल्टीपल टाइम इससे सवाल पूछा गया है आरपीए एक्ट से। आरपीए एक्ट यानी कि भारत में जितने भी मतलब चुनाव हुए या राजनेताओं के लिए कोड ऑफ कंडक्ट लगे, प्रक्रिया जो हुई वो प्रक्रिया रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के तहत लगती है। तो पॉइंट नंबर दूसरा समझ में आ गया। पहला, निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है। दूसरा, भारत में चुनाव की पद्धति आरपीए एक्ट 1951 से तय होती है। इसके बाद में इलेक्शन के दौरान किस प्रकार का आपको व्यवस्था रखनी है, आप कैसे चुनाव प्रचार करेंगे या फिर आपको किस प्रकार का अनुशासन प्रदर्शित करना है, इसके लिए election commission ने कुछ दिशा निर्देश जारी किए थे 1961 में, जिसे कहते हैं कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल 1961। यानी कि 19 अपन को 324 नंबर आर्टिकल के तहत संवैधानिकता प्राप्त हुई, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 के तहत चुनाव कराने की योग्यता प्राप्त हुई। उसके बाद में किस प्रकार के हाव भाव विचारधारा रहेंगी यह प्राप्त हुई कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल 1961 से। अच्छा, अब इसके बाद आती है चौथी चीज जिसका नाम आपको पता चलना चाहिए और वो है election symbol reservation and distribution यानी अलोकेशन ऑर्डर 1968। कहने का अर्थ यह है कि 1968 के अंदर election symbol कैसे बांटा जाए, इसको लेकर के भी चुनाव आयोग ने पहले से ही पूरी व्यवस्था बनाई हुई है। यानी चुनाव चिन्ह किसके पास जाएगा इसका निर्वाचन आयोग को 1968 से पता है कि किस पार्टी को कौन सा चुनाव चिन्ह देना है, किसको हाथी देना है, किसको साइकिल देनी है, किसको हाथ देना है, किसको कमल देना, सबको पता है। कैसे निर्धारित होगा, यह प्रक्रिया कहां से होती है, तो मैंने आपको फिर बता दिया, यह नियम है चुनाव चिन्ह आरक्षण एवं आवंटन आदेश 1968। तो अगर आपसे पूछा जाए चारों ऑप्शन देकर के कि बताइए चुनाव चिन्हों का वितरण किस आदेश के माध्यम से होता है या किस एक्ट के माध्यम से होता है, तो आपको 1968 याद रखना है।
आ गई बात समझ में? अब आप पूछेंगे कि चलो ठीक है, ये तो हमें समझ में आ गया कि ऐसा इसलिए होता है, अब हमें यह भी बताओ होता कैसे है। कारण तो पता चल गया कि क्यों ऐसा हाल है, लेकिन कैसे एग्जीक्यूट होता है अब वो बताइए। यानी कि राजनीतिक पार्टी ए, राजनीतिक पार्टी बी, ये दोनों राजनीतिक पार्टी पहुँची चुनाव आयोग के पास और उनने कहा कि सर मुझे वर्तमान में लेट से कांग्रेस के पास पंजा है, भाजपा के पास कमल है। बोले सर हमको ना पंजे का चुनाव चिन्ह चाहिए। कौन बोला? कोई एक पार्टी का मेंबर जाके बोला कि मेरी पार्टी है, मैं चुनाव लड़ना चाहता हूँ और मुझे पंजा चुनाव चिन्ह चाहिए। कोई बोला मुझे गुलाब कमल चाहिए, कोई बोला मुझे साइकिल चाहिए। अब अगर आप मांगने पहुँच गए तो फिर चुनाव आयोग कैसे डिसाइड करेगा? प्रक्रिया बताइए फिर आप। साथियों, प्रक्रिया है, सबसे पहले चुनाव आयोग यह देखता है कि जो चुनाव चिन्ह मांगने आया है यह कौन है। बोले कौन है से मतलब वो कोई national party है, स्टेट पार्टी है या केवल रजिस्टर्ड पार्टी है, यानी कि जिसने कहा है कि हम चुनाव लड़ने आ रहे हैं, कौन है ये? तो इसके बारे में सबसे पहले जानना यह जरूरी है कि भारत में राजनीतिक पार्टियों का निर्धारण पहले होता है, उसके बाद निर्धारण होता है चुनाव चिन्हों का। तो राजनीतिक पार्टियों का निर्धारण कैसे होता है, इसके लिए एक पर्टिकुलर प्रक्रिया है। वो प्रक्रिया आपको जानना जरूरी है कि भारत में राजनीतिक पार्टियों का निर्धारण राष्ट्रीय स्तर, राज्य स्तर और रजिस्टर्ड के रूप में कैसे होता है। एक तथ्य जान लीजिए। तथ्य यह है साथियों कि 2019 के असेंबली इलेक्शंस की अगर हम बात करें तो उस समय के आधार पर भारत के अंदर सात तो राष्ट्रीय पार्टियाँ रिकॉर्ड हैं। मुझे यही अभी तक का अपडेटेड रिजल्ट मिला है सब जगह गूगल करने के बाद, क्योंकि इनमें परिवर्तन भी हो जाता है, सात और छह, अगर किसी का वोट शेयर कम हुआ तो ये छिन जाएगा, अभी वो समझ में भी आएगा आपको। सात वर्तमान के आधार पर बता रहा हूँ राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं, बावन स्टेट पार्टियाँ हैं, 52 स्टेट पार्टी हैं और 2638 अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी हैं लेकिन रजिस्टर्ड हैं। अच्छा साथियों, भारत के अंदर यह स्थिति है राजनीतिक पार्टियों की, सात राष्ट्रीय बावन स्टेट पार्टी। अब आप पूछेंगे कोई भी पार्टी फिर तो राष्ट्रीय पार्टी ही बनना चाहेगी सर, कोई क्यों चाहेगा कि मैं राष्ट्रीय ना बनूं, राज्य का बनूं? तो इसके लिए इन्होंने कह रखा है कि आपके अंदर काबिलियत है तो आप जो चाहें बन जाइए। आपके अंदर कभी भी पेपर देने अगर आप जाएँ, मान लीजिए कभी आप पेपर देने जा रहे हो तो चेक करके जाएँ कि कितनी राजनीतिक पार्टियाँ हैं, क्योंकि ये कम ज्यादा होती रहती हैं। जैसे थोड़े दिन पहले छह हो गई थी, छह राजनीतिक पार्टी, एक पार्टी का स्टेटस छिन गया था, फिर उसको रीगेन हुआ। तो ये चीजें आप करंट के हिसाब से अपडेटेड रहिएगा। कहने का अर्थ यह है सात राजनीतिक पार्टियाँ जो है राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं। फिर आप पूछेंगे सर मैं जैसे मेरी पार्टी बनाऊँ तो मैं तो राष्ट्रीय पार्टी बनाऊँगा, मैं फिर वैसी पार्टी क्यों बनाऊँगा? तो इसके लिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि राष्ट्रीय पार्टी होने के लिए कुछ क्राइटेरिया हैं जिन्हें आपको फुलफिल करना है। आरएएस मेंस 2016 में असल में यही क्राइटेरिया पूछा गया था कि बताइए कौन सा क्राइटेरिया है राष्ट्रीय पार्टी होने के लिए। प्रीलिम्स में भी यह क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत टेस्ट सीरीज का भी एक कॉमन क्वेश्चन है। क्या है, आइए देखते हैं। अगर किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी होना है तो उसके लिए कुछ निर्धारित शर्तें हैं, जैसे जब असेंबली इलेक्शन हो तो उसे कम से कम चार राज्यों का छह परसेंट वोट मिले, या फिर उसे एक राज्य का कम से कम चार सीट मिल जाए। कहने का अर्थ यह हुआ, लोकसभा इलेक्शन जब हो या विधानसभा इलेक्शन जब हो, विधानसभा इलेक्शन हो तो छह परसेंट वोट शेयर, और अगर राज्य मतलब एमपी का इलेक्शन हो रहा हो तो उसके अंदर चार सीट उसे मिलनी चाहिए। नंबर दूसरा, दो percent of all Lok Sabha seat in last such election. कहने का मतलब यह हुआ कि अगर मान लीजिए, एक मिनट मुंह में कुछ चल रहा है, हम्म, अगर मान लीजिए कि किसी राज्य के अंदर आपको यह नहीं मिल पाया तो आपको लोकसभा सीटों में, जैसे अपने 543 सीटें हैं, तो आपके पास 11 सीटें होनी चाहिए ऐसे इलेक्शन से, यानी कि आपको तीन राज्यों से 11 एमपी चुन के भेजने होंगे, या फिर आपको स्टेट पार्टी के रूप में रिकॉग्निशन हो कम से कम चार राज्यों के अंदर, यानी आपकी पार्टी जो है वो चार राज्यों के अंदर स्टेट पार्टी के रूप में चुनी जाती हो, मानी जाती हो। फिर आप पूछेंगे, फिर एक बात बताइए, फिर स्टेट पार्टी क्या होती है? तो ऐसी स्थिति में साथियों, यहां पर इनमें से पांच कंडीशंस में से जो भी कंडीशन फुलफिल हो जाए वो फिर क्या बन जाएगा, स्टेट पार्टी बन जाएगा। क्या? Two seat plus six percent vote share in last assembly election, ये रटने की चीजें हैं भाई। One seat plus six percent vote share in Lok Sabha, three percent of the total assembly और three seat whichever is more, one of the twenty five Lok Sabha seat equivalent from a new party. तो साथियों, इन सारी कंडीशंस को फुलफिल करने के बाद यदि कोई पार्टी अपने द्वारा पांचों में से या इनमें से जो कंडीशन गिवन है, इन कंडीशंस में से कोई भी एक कंडीशन फुलफिल करने की स्थिति में हो जाती है तो उसे जाकर के राष्ट्रीय अथवा राज्य पार्टी का दर्जा दे दिया जाता है। आपके दिमाग में सवाल बनेगा, सवाल क्या बनेगा? <clears throat> मान लीजिए कि सर कोई राष्ट्रीय पार्टी बन गई, फायदा क्या होगा? फायदा यह होगा कि राष्ट्रीय पार्टी को जो चुनाव चिन्ह दिया जाता है वो चुनाव चिन्ह पूरे देश में कहीं भी यूज नहीं हो सकता। मतलब अगर भाजपा को कमल मिला हुआ है तो वो भारत के किसी भी कोने में किसी अन्य पार्टी को नहीं दिया जा सकता। कांग्रेस को हाथ मिला हुआ है तो वो किसी और को नहीं दिया जा सकता। तो फिर आप पूछेंगे तो क्या स्टेट पार्टी के अंदर दिया जा सकता है क्या? जी हां, स्टेट पार्टी में अगर किसी पार्टी को चुनाव चिन्ह मिला हुआ है तो वो दूसरी पार्टी को दूसरे स्टेट में दिया जा सकता है। बोले उदाहरण के रूप में बताइए, एग्जाम्पल के रूप में शिवसेना और झारखंड मुक्ति मोर्चा दोनों का सिंबल एक ही है।
आपको मेरी बात समझ में आ रही है? कहने का अर्थ यह हुआ कि दो राज्यों के अंदर अब जो साइकिल जो है ना, चुनाव चिन्ह जो साइकिल है, जो समाजवादी पार्टी का है, जो कि एक स्टेट पार्टी है, वो चुनाव चिन्ह चंद्रबाबू नायडू की पार्टी का भी है। यानी कि एक चुनाव चिन्ह एक से ज्यादा जगह पर उपयोग में लिया जा सकता है यदि कोई पार्टी स्टेट पार्टी है। अगर आप national party हैं तब तो आपको सभी जगह एक ही सिंबल पर चुनाव लड़ना है, और अगर आप स्टेट पार्टी हैं तो आपका चुनाव चिन्ह दूसरे राज्य में किसी और को भी दिया जा सकता है। मणिपुर में भी किसी पार्टी के पास में, मणिपुर पीपल्स पार्टी या कुछ है, उसके पास साइकिल चुनाव चिन्ह मिला हुआ है। उम्मीद है आपको यह बात समझ में आ जाए। फिर आप पूछेंगे एक बात बताइए, मान लीजिए सर अगर आप अपनी पार्टी बना के पहुँच गए कि भैया हम चुनाव लड़ेंगे, तो फिर तो बोले उस स्थिति में क्या होगा? तो उस स्थिति में चुनाव आयोग पूछेगा कि अपनी तरफ से कोई तीन हमको ऐसे आइडिया देके जाइए जो आज तक चुनाव में यूज ना हुए हों, या फिर किसी भी पार्टी के पास ना हो, वो किसी राजनीतिक पार्टी के पास, नेशनल के पास और राज्य वाली के पास ना हो, आइडिया दीजिए। जब आप ऑप्शन देंगे उनमें से कोई चुनाव चिन्ह आपको पकड़ा दिया जाता है। उम्मीद है आपको यह बात भी समझ में आ जाए। फिर सवाल पूछेंगे तो फिर एक बात बताइए सर, अब मान लीजिए कि मतलब एक बार के लिए एक पार्टी है जो अलग हो गई, जैसे रिसेंटली बंगले को लेकर के दो पार्टियों में लड़ाई चल रही है, लोक जनशक्ति पार्टी के दो हिस्से हो गए, चिराग पासवान एक तरफ लगे हुए हैं और चाचा जो है वो एक तरफ लगे हुए हैं, दोनों एक पशुपति कुमार पारस दोनों एक दूसरे के खिलाफ लगे हुए हैं, वो खींचना चाहते हैं कि उन्हें मिल जाए वो, तो क्या करेगा, मतलब होगा क्या सर? देखिए इसका तरीका यह है, इलेक्शन कमीशन सबसे पहले तो कहता है दोनों पार्टियों के हिस्सों से, दोनों हिस्सों से कि आप दोनों आपस में पहले सहमति बना लीजिए, अगर कोई भी विरोध में उतरा तो बेटा किसी को भी नहीं मिलेगा। तो पहले तो आप ये डिसाइड कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि आप दोनों आपस में डिसाइड नहीं कर पाएँगे तो आप चाहें तो कोर्ट चले जाइए, कोर्ट जाकर के फैसला कर लीजिए कि दोनों में से कौन लीडर रहने वाला है, आप अपना डिसीजन लेकर के मेरे पास आइए। एक तो तरीका होता है इलेक्शन कमीशन का ये, या फिर इलेक्शन कमीशन अपनी एनालिसिस के आधार पर, अपने डिस्क्रिशनरी पावर के आधार पर लोगों से विचार विमर्श करके पॉलिटिक्स में रिसेंट जो चुनाव रहे हैं उसमें पार्टी का माहौल देख करके, उभरते हुए नेता को देखकर अपनी तरफ से चुनाव चिन्ह दे सकती है। हो सकता है कि वो चुनाव चिन्ह जो है वो चिराग पासवान को दे दिया जाए या फिर पशुपतिनाथ पारस को दे दिया जाए। उम्मीद है आपको यह बात समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। इसी प्रकार से मतलब ऐसा हुआ था 1999 में, जनता दल पार्टी का शासन था, तब उसके अंदर विभाजन हुआ। विभाजन होने पर पहिया चुनाव चिन्ह जो था वो उन दोनों में से किसी को नहीं दिया गया, ताकि बाद में फिर किसी एक को तो हल का चुनाव चिन्ह दिया गया, एक को तीर का चुनाव चिन्ह दिया गया। तो उम्मीद है आप ये बात समझ जाएँगे कि जब राजनीतिक पार्टियों में बंटवारा होता है तो चुनाव चिन्ह का क्या होता है, चुनाव चिन्ह के साथ क्या विवाद होता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। करने के लिए क्या करना है, रेफरल कोड अंकित 10 यूज करना है। जो भी फीस होगी उसमें 10% का आपको डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा। उस कैटेगरी में चलने वाली सारी क्लासेस आपको मिल जाएँगे। है कि यदि आप में से कोई भी विद्यार्थी लेफ्टिनेंट बनने का सपना देख रहा है तो उसके लिए Unacademy के द्वारा कोर्सेज उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। कोर्सेज में जो ऑफर चल रहा है वो ये है कि यदि आपने एनडीए का सब्सक्रिप्शन लिया तो 6 महीने के सब्सक्रिप्शन के साथ 1 महीने का एडिशनल सब्सक्रिप्शन, 24 महीने के सब्सक्रिप्शन के साथ 4 महीने का एडिशनल सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है। नंबर एक, यदि आपने एनडीए का सब्सक्रिप्शन लिया तो आपने सिलेक्शन पा लिया और उसके बाद एसएसबी की तैयारी करनी है तो वो भी Unacademy आपको करवाएगी और उसको आपको 12 महीने तक एसएसबी की तैयारी आप कभी भी कर सकते हैं, वो भी चीज आपको इसमें उपलब्ध करवाई जा रही है। 6 से लेकर 14 के बीच में यह ऑफर आपको दिया जा रहा है। वहीं यदि आप में से कोई सीडीएस, एफकैट या सीएपीएफ की तैयारी कर रहा है तो उसके साथ में 6 महीने के साथ 1 महीने की एक्सटेंडेड और 24 महीने के साथ 4 महीने की एक्सटेंडेड वैलिडिटी दी जा रही है। 14 तारीख तक आप ये ऑफर ले सकते हैं, जिसमें अगेन अगर आप सीडीएस, एफकैट या फिर सीएपीएफ का एग्जाम पास करते हैं तो आपको 12 महीने तक एसएसबी की तैयारी के लिए भी एक्सटेंडेड चीजें उपलब्ध करवाई जा रही हैं। फीस कितना है, कितने में आपको ये उपलब्ध हो जाएगी, आप इधर देख लीजिए। 12 मंथ की फीस है nine six double zero, four twenty four months की फीस है 14,080 रुपीस। यदि आप अंकित 10 रेफरल कोड यूज करते हैं तो इमीडिएटली 10% का डिस्काउंट आपको यहां पर प्राप्त हो जाता है। एनडीए हो या सीडीएस, सीडीएस के अंदर फीस है 14,000 24 महीने की और एनडीए के अंदर 24 महीने की फीस है 10,000 रुपए। इनमें से अगर आप चाहते हैं तो आप इसे इजी ईएमआई ऑप्शन पर भी यूज कर सकते हैं। Use my referral code Ankit ten to avail ten percent discount. यदि आप एसएससी कैटेगरी में मेरे साथ पढ़ना चाहते हैं तो मेरे द्वारा नया बैच तो लॉन्च हो ही रखा है, आप उसे यूज कर सकते हैं। ये फाउंडेशन बैच है एसएससी के सभी एग्जाम्स के लिए, जिसमें मैं मेरे द्वारा जीके पढ़ाई जा रही है, history, geography, polity, economy, maths, reasoning, बाकी अन्य टीचर्स जो पढ़ा रहे हैं वो सारी आपको मिल जाएंगी। Unacademy के अब सभी कोर्सेज में आपको टीचर से डाउट पूछने की फैसिलिटी दे दी गई है। आप टीचर के साथ संवाद कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। ये सारी चीजें Unacademy के पास में इस समय आपको उपलब्ध करवाई जा रही हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें। धन्यवाद।